अगर आपको कुछ अलग हटके, कुछ यूनिक, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा बनाना है तो आज की ये न्यू रेसिपी आपके लिए है। और यकीन मानिए, मेहमानों को भी सर्व करेंगे ना तो मेहमान भी पूछेंगे कैसे बनाया। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक कप के करीब गेहूं का आटा। गेहूं का आटा काफ़ी हेल्दी होता है और इसमें हम डालेंगे आधा कप के करीब मैदा। आप चाहे तो पूरी मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा और आधी कप मैदा का इस्तेमाल किया है। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब अजवाइन। अजवाइन को हमने हथेली पर रख कर क्रश करके डालेंगे, इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब नमक। नमक आप अपने जायके के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसकी जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ऑयल मोयन के लिए डाला है। ऑयल को डालने के बाद हम इसको हाथों से अच्छे से मसल मसल के मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें अच्छे से इसको मिक्स करना है, जो मोयन है वो काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने आटे को अच्छे से मिला लेना है, यानी कि हमने आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसकी यहाँ पर मुट्ठी बनने लगी है। तो जो आटा है वो हमारा बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। तो इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे और जो मैदा डाली थी उसको हमने यहाँ पर अच्छे से मिक्स करके इसका जो आटा है वो गूंद कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से इसका जो आटा है वो गूंद लेना है। यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से मसल मसल कर गूंद कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने जो आटा है वो गूंद कर मुक्की लगाकर इस तरीके से हम उसको तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा सॉफ्ट आटा नहीं गूंदना है, हमें जैसे हम पूड़ी का आटा गूंदते हैं उसी तरीके से हमने आटा गूंद कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने जो आटा है उसको अच्छे से मुक्की लगाकर तैयार करना है। तो जो हमारा आटा है वो बिल्कुल परफेक्ट गूंद कर तैयार हो चुका है। तो इसको हम 10 मिनट के लिए ढककर रेस्ट के लिए रख देते हैं। तो जब तक हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर हमने लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के आलू, जिनको हमने उबाल लिया था और इनका छिलका उतार दिया है और उनको यहाँ पर हम मैशर की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे। जो आलू हैं वो हमारे काफ़ी अच्छे से मैश हो जाएंगे। देखिए इस तरीके से हमने आलूओं को मैश कर लिया है। और जो ये रेसिपी है बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो यहाँ पर हमने आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है और इसमें हम डालेंगे आधा कप के करीब मटर। मटर को हमने उबाल कर इसमें डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे एक हरी मिर्च, जिसको हमने फाइनली चॉप किया है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा सूखा हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो ताज़े हरे धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर सूखे हरे धनिया का इस्तेमाल किया है। उसको भी हम हाथ से हल्के से मसल कर डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब नमक और साथ ही में इसमें जाएगा आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और साथ ही में इसमें डाल देंगे एक छोटे चम्मच के करीब गरम मसाला।
गरम मसाले से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है। और इसमें हम डाल देंगे दो छोटे चम्मच के करीब केचप। तो यहाँ पर हमने टोमेटो केचप का इस्तेमाल किया है। अगर आप इस्तेमाल करना चाहें तो करें, वरना आप इसको भी स्किप कर सकते हैं। इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। जो मिक्सचर है हमारा काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए। जो आलू और मटर और मसाले डाले हैं उनको यहाँ पर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और इसकी एक अच्छी सी हम स्टफिंग बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और स्टफिंग हमारी काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो यहाँ पर हमारी स्टफिंग हो चुकी है बिल्कुल रेडी। तो चलिए जब तक हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर जो आटा हमने रखा था उसको यहाँ पर रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं और इसको हम अच्छे से हाथों से मसल लेंगे ताकि जो आटा है वो बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। तो यहाँ पर हमने अच्छे से आटे को मसल लेना है। आटा को हमने अच्छे से मसल लिया है। तो चलते हैं हम काउंटर की तरफ। तो यहाँ पर हमने आटे को निकाल लेना है और आटे को निकाल कर हम यहाँ पर थोड़ा सा सूखा जो आटा होता है ना वो काउंटर पे हम डस्ट कर लेंगे और जो आटा है उसको यहाँ पर हमने इसमें रख लिया है और चाकू की हेल्प से हम इसमें दो पार्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम एक पार्ट को उठाकर रख देंगे और जो एक पार्ट है ना उसकी यहाँ पर हम इस तरीके से जो लोई है वो बनाकर तैयार कर लेंगे। लोई को हमने यहाँ पर बनाकर काउंटर पे रख देना है। थोड़ा सा हमें यहाँ पर सूखे आटे का भी इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर हम सूखा आटा डस्ट कर देंगे और यहाँ पर जो लोई है वो हमने इस तरीके से बेलकर तैयार कर ली है। और यहाँ पर हम बेलन लेंगे। बेलन की हेल्प से हम एक बड़ी रोटी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें एक बड़ी रोटी बनाकर तैयार करनी है, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली, बिल्कुल मीडियम साइज की हमें रोटी बनाकर तैयार करनी है। जैसे हम घर में नॉर्मली बनाते हैं उससे थोड़ी बड़ी हम रोटी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने जो नॉर्मली घर में रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी बड़ी रोटी बनाकर तैयार कर ली है। ना तो ये ज़्यादा मोटी है ना ज़्यादा पतली है। तो यहाँ पर हमने जो फीलिंग बनाकर तैयार की थी उसको हम रोटी के ऊपर फैला देंगे। तो यहाँ पर जो फीलिंग है उसको रोटी के ऊपर हमें एक साइड से फैला देना है। तो यहाँ पर आप चाहे तो पूरी रोटी के ऊपर भी फैला सकते हैं। तो यहाँ पर जो रोटी है उसको हम एक साइड से उठाएंगे और फीलिंग के ऊपर रख देंगे और बिल्कुल अंदर से दबाते हुए हम इसको रोल करेंगे। अंदर से दबाना है ताकि ये जो फीलिंग है वो निकले नहीं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से अंदर से दबाते हुए हमें यहाँ पर इसका रोल बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हमने इसको अंदर से दबाते जा रहे हैं ताकि जो इसकी फीलिंग है वो निकले नहीं। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से इसको दबाया है और यहाँ पर हम हल्का सा प्रेस कर देंगे और इसको हल्का सा रोल करेंगे। तो ये लीजिए हमारा जो रोल है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर हमने लिया है एक स्टेनर और इसके ऊपर हमने हल्का सा ऑयल लगा दिया है और यहाँ पर हमने जो रोल बनाकर तैयार किया था वो हमने इसके ऊपर रख दिया है। तो यहाँ पर हमने दोनों रोल बनाकर इसके ऊपर रख दिए हैं। तो जब तक हम चलते हैं गैस की तरफ, तो गैस पर हमने एक कढ़ाई रखी है और इसमें हमने आधा लीटर के करीब पानी रख दिया है। पानी को हम यहाँ पर अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब पानी गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर जो हमने स्टेनर में रोल रखे थे वो स्टेनर हम इसके ऊपर रख देंगे और इसको एक थाली से कवर कर देंगे और इसको पाँच से दस मिनट के लिए हम स्टीम होने देंगे। जब तक हमने यहाँ पर लिया है एक बाउल और इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच के करीब मैदा।
मैदा को अपने इसमें डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब नमक। नमक को इसमें डाल देने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसमें हम पानी डालकर एक चम्मच की हेल्प से इसका एक पतला सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि ये बैटर हल्का सा गाढ़ा है। तो यहाँ पर हमने आधा कप के करीब इसमें पानी डाला है। पानी डालने के बाद हम इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो घोल हमारा यहाँ पर तैयार हो चुका है। तो पाँच मिनट हो चुके हैं जब तक हम रोल को देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम थाली हटाकर देखते हैं, जो रोल है वो हमारे अच्छे से स्टीम हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छे से स्टीम हुए हैं और यहाँ पर ये अच्छे से हट भी रहे हैं क्योंकि हमने इसमें ऑयल लगाया था। तो यहाँ पर जो रोल है उनको हम एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं। तो यहाँ पर रोल को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है और यहाँ पर हम चाकू की हेल्प से इसका पहले साइड कट करेंगे। तो इसको अब हम लंबाई में कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसको दो से तीन दिन के लिए फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं और ये बहुत ही ज्यादा हेल्दी होते हैं क्योंकि ये स्टीम किए हुए हैं और दूसरा ये गेहूं के आटे के बने हुए हैं। तो आप जब चाहिए इसको फ्रिज से निकालिए और फटाफट से बना लीजिए। तो यहाँ पर हमने जो रोल है वो इस तरीके से कुछ कट करके रख लिए हैं। ये बिना फ्राई किए हुए भी बहुत ज्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ज्यादा हेल्दी भी होते हैं। तो यहाँ पर जो दोनों रोल थे उसको यहाँ पर हमने कट कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनकी फीलिंग भी नहीं निकली है और ये बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर दोनों रोलों को हमने इस तरीके से कट करके रख लिया है। आप चाहे तो इनको फ्रिज में दो से तीन दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। फटाफट से निकालिए और बना लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनकी फीलिंग कितनी बढ़िया लग रही है ना। तो यहाँ पर हमारे रोल है बिल्कुल तैयार। तो यहाँ पर हमने जो मैदे का घोल बनाकर तैयार किया था इससे ये बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर हम एक रोल लेंगे और इसको यहाँ पर हम इसमें अच्छे से डिप कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसको चारों साइड से अच्छे से डिप करेंगे। तो इधर हमने गैस पर ऑयल को पैन में अच्छे से गर्म कर लिया है। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर देंगे और जो हमने रोल डिप करा था वो हम इसमें डाल देंगे। तो सारे रोल को हम जो घोल हमने बनाकर तैयार किया था उसमें डिप करके हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर आपके जितने रोल आए आप उतने ही रोल डालिए और जब ये एक तरफ से गोल्डन हो जाएंगे तो हम इसको दूसरी तरफ से पलट देंगे। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल Zaika apne kitchen को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने जो रोल थे उसको उलटते पुलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हल्के से गोल्डन हो चुके हैं और ये बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। अगर आप इनको एक बार बनाएंगे ना तो बच्चे आपको बार बार बनाने को कहेंगे। ये इतने ज्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं और ये बहुत ज्यादा हेल्दी होते हैं। तो ये अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। तो इनको अब हम एक एक करके बाहर निकाल लेंगे और ये सब्जियों से भरपूर हैं और ये गेहूं के आटे से बने हुए हैं और ये बहुत ज्यादा हेल्दी भी हैं। तो यहाँ पर ये बहुत ही कम तेल में फ्राई होते हैं। तो यहाँ पर हम इनको बाहर निकाल लेंगे।
और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे रोल को बाहर निकाल लिया है और उसी ऑयल में हमने दूसरा बैच को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर जो दूसरा बैच था उसको भी हम इसमें अच्छे से डिप करके जो हमने घोल बनाया था उसको अच्छे से रोल को डिप करना है और इसमें हम डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारे रोल है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। तो इस बैच को भी हम उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक इनका जो कलर है वो हल्का हल्का सा गोल्डन ना आने लगे। तो यहाँ पर ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और गैस की फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखा था। लो टू मीडियम फ्लेम पर ये बहुत ही अच्छे से फ्राई होते हैं और ये बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो इनको अब हम बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे रोलों को बाहर निकाल लिया है और ये लीजिए गर्मा गर्म हमारे पोटेटो स्प्रिंग रोल बनकर तैयार हैं। तो मैंने इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इसे पुदीने की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बहुत बहुत फ्लेवरफुल। जब आप इसे एक बार खा लेंगे ना तो आप सारे रोल भूल जाएंगे। और ये सब्जियां भरी हुई हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा स्प्रिंग रोल बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आप इसको एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा सबको पसंद आने वाले हैं। आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है, कम सामान से मिलकर बनती है और खाने में तो मज़ेदार ही है। आप इसको ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो ढेर सारे फ्रेंड और फैमिली मेंबर्स को इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका मज़ा उठा सके। तो तो मैं आपको इसको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, इसकी स्टफिंग लगी नहीं रही कि आपने इतने कम सामान से इतनी डिलीशियस और टेस्टी रेसिपी बनाकर तैयार कर ली है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो रेसिपी को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।